नवस्कात दोस्तों सई सेमय पर पिये के कड़े बिगूंट अक्सर जिन्दी की मीटी कर दिया करते हैं नवस्कात दोस्त रादे रादे स्वागत आप सभी का अपने यूटूब चैनल गीता ग्यान में आज जम बात करने जा रहें सिंगरासी वालों की सिंगरासी वालों को 16 माई दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किन किन चिन्द सापतर रहना हुगा और सिंगरासी वालों को आने वाले समय में वे कौन कौन से कुसकबरी मिलने वाले हैं तो दोस्तों आए शुल में आपको बताएंगे सिंगा रासी वालों को पार्क वर जीवन कैसा रहेगा उनका बेनी स्प्यापर कैसा चलेगा उनका प्रेम संबन्द कैसा रहेगा और साथी साथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आए शुलन आए का स्वास्त पूर रास्पल बताएंगे अगर दोस्तो आपकी विस सिंगर आसी गया तो इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तो आज मंगलवार है हनमान जी करते ने कमेंट में दोस्तो जैसे लिए राम लिकें हनमान जी आपकी मनुकामना पूरी करें दोस्तो वीडियो को लाइक करें अगर आप ख्याने पर पहली बार आये हैं तो इसे सस्काइब जरू करें और साथी साथ बेल आइकन ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नौटिफिकेस न मिल सकेगे दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचांगी 16 माई 22 दिन मंगलवार आज की 32 असी आज का नचतर उत्तरवाद पतने चतर पचे चादा किशने पच आज सूर उदव होगा सूर पांच बज़ के 30 मिनट पर और सूर अस्त होगा समसात बज़ के 5 मिनट पर दोस्तो आज का सूर समय है दोपर 2 बज़ के 33 मिनट से दोपर 3 बज़ के 41 मिनट तक रहेगा दोस्तो आज आपको सूर करना चाते हैं तो आप इसी समय करें आपके लिए सूर वोगा साती आपको वताएं आज का असूर समय है सूर 11 बज़ के 14 मिनट से दोपर 12 बज़ के 18 मि पूर अस्वब्रंग, कुलावी और निला दोस्तो आप बात करते हैं आज के रासि भली के बारे में आज का दिन कैसा रहेगा आज के जानते हैं तो दोस्तो मानसिख सांथि के लिए किसी दानपुन्ने के काम में सहवागत करें निवेश करना कई बार आपके लिए बहुत फायदेवन सावित होता है आज आपको यह वास समझ में आ सकती है क्योंकि किसी पुराने निवेश से आज आज आपको मुनापख हो सकता है जिने भावनात में सम्मल की जरूरत है बेपाएंगे कि बड़े आपकी मदद के लिए आगे आ रहे हैं आपका प्रिया आज रोमेंटिक मूड में होगा अपना समय और उर्जा दूसरे लोगों के मदद करने में लगाएं लेकिन ऐसे मावलों में पढ़ने से बचे हैं जिनसे आपका कोई लेना देना नहीं है आपको कुश करने के लिए आपका जीवन साथी काफी कोसे सक कर सकता है किसी ऐसे इंसान के साथ समय विताना जिसका साथ आपको बहुत पसंद ना हो आपकी नाराजगी बज़य हो सकता है इसलिए सोच समझ कर फैसला करें कि आप किसके साथ बाहर जाने बाले हैं साथी आपको बताएं आज आप उर्जा से बरपूर होंगे और कोई असादर करेंगे आज आपके भाई बेन आपसे आर्थिक मदद माग सकते हैं और उनकी मदद करके आप खुद आर्थिक दवाम में आ सकते हैं हाला कि इस्तिती जल्दी सुदर जाएगी रिष्टेदारों से सेयोग मिलेगा और दिमागी बोई से चुटकारा मिलेगा आपको अपने प्रिये के साथ समय बितानी की जरूरत हैं ताकि आप दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह से जानवा समझ सकें आज के दिन आपके लिए कुछ दोस्त आपके घर में आ सकते हैं और उनके साथ आप समय बिता सकते हैं हाला कि इस तोरह सराफ सिगरेट जैसे पदार्तों का सेवन करना आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा जीवन साथी के साथ यह दिनों और दिनों की अपेच्चा अच्छा बहुत गुजलने वाला रहेगा आज आपको महसुस हो सकता है कि आपका प्रेमी आपसे दूर हो रहा है साथी तर दोस्तों आपको बताएं सोचे हुए पुराने काम सुरू करें फायदा हो सकता है आज आप अच्छा महसुस करेंगे सामोहिक और सामाजिक काम के लिए दिन अच्छा है परवार के ज़्यादा तरकाम आपको निप्टाने पड़ सकते हैं दोस्तों के साथ समय बिताएं किसी तरह के निविस की योजना भी बना सकते हैं धनलाव हो सकता है उधार दिया गए पैसा आपको मिल सकता है ओपिस और बिजनिस में आपके लिए किये गए बड़े फैसले फायदा देने वाले होंगे साथी साथ आपको बताएं आज अचानक कई से धनलाव होगा आपके आर्थिक पच मजबूत होगी आज आप किसी जरुत मंद की मदद करेंगे आपको पारिकवार सुख की प्राप्ति होगी सुबह है सफलता जरुल मिलेगे कार छेतन व्रत्ति की साथ साथ धनलाव भी होगा लम्मेट के लिए आज का दिन बढ़िया है ब्रामण को मिट्टी का बढ़तन दान करें धन में बढ़ुत्री होगी साथी दोस्तों आपको बताएं आज अपने बिचारों को दायरा बढ़ाने के कोसिस करें कभी-कभी लापरवाई और अति आत्विश्वास की बज़ा से आप धोका भी खा सकते हैं साबतर रहे जीवन साथी को इसपिस देने से पारगवाज जीवन सुचारू रूप से चलेगा प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए आज का दिन थोड़ा कमजोर रहेगा आज के दिन कर्ज आदि से दूर रहे बिवसाइक परिगति के लिए आज का दिन अन्कूल है केराडिक कार्ट के बदले कैस रखना सुरू करके आप बेवजय की खरेदारी पर अंकूस लगा सकते हैं इस रासी के इंजिनिर्स आज अपने अनुवव का प्रियोग सई दिसा में करेंगे तो उन्हें सफलता जरूर मिलेगे किसी पिर्तियों की परिच्चा में सफलता आपकी कर्दम चुमेगे और आपको बताएं आज का दिन आपके लिए सुब रहनी वाला है आज आपका समय बच्चों के साथ वीतेगा जिससे पारकवार महौल भी कुष्णमा बना रहेगा बहुत सारे रोमेंटिक अवसर आपके रास्ते में आ रहे हैं प्रेम संबंदों के लिए दिन पित्तु को नजर आ रहा है किसी अन्य व्यक्ति की बज़े से बैवैक जीवन में तनाव खुत्वन हो सकता है आज राजिनीतिक से जुड़े लोगों को अचानक धनी की प्राप्ति हो सकती है किसी भी छित्र में बित्ति लावा को तोलें और फिर नेड़े लें तो आपके लिए अच्चा होगा बेवसाय में आज ज्यादा काम की अधगता रहेगी आपके काम से जुड़े ग्यान को बढ़ाने का अवसर आपको प्राप्त हो सकता है सरकारी नौकरी करने वाले लोगों को आधिक जिन्ता भी सता सकती है साथी आपको बताएं कि आज अटका हुआ पैसा प्राप्त करने की कोशिस करें जिस बिरकार से आप निवेश करेंगे उस तरह से आपको फल प्राप्त होगा रियल एस्टेस से जुड़े लोगों को मैत्वूर प्रजवक्ट प्राप्त हो सकता है दामपत जीवन में उचित सामानजस बना रहेगा तता घर में सुकद माहौल होगा प्रेम संबंदों भी नई दीकें बढ़ेगे पार्टनर की और आपकी एक दूसरे से अपेच्चा अलग होने की बज़े से रिलेसंसिप को तोड़ने का नेड़े लिया जा सकता है ब्याजाम और यूग के लिए भी आपको समय निकालना चाहिए वन्ना नसों में खिचाव और ददी की समस्या परेशान कर सकती है काम के संबंदित वाता जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे बिवसाइक कार योजनावध्य तरीके से संपन हो सकती है मार्केटिंग पेमेंट कलेक्ट करने में अधिक समय ना लगाए सरकारे सेवारत लोगों को उच अधकारियों के तरफ से कोई अथोरिटी मिल सकती है दोस्तों अब बात करते हैं आपके लव लाइफ की आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा आईए चानते हैं तो दोस्तों आज आपके प्रेम जीवन में किसी तरह की यात्रा और सौपिंग को लेकर काना सुनी हो सकती है ऐसे में आपको अपने मदूर संबंदों को बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए नई तो हालात बिगड़ सकते हैं लेकिन आपके प्रयास से इस्तियां काफी अनुकुल हो सकती हैं और आप अपने रिष्टे को नई रचनात्मकता देंगे और अपने रिष्टे को मजबुत बनाएंगे इस दोरान आप एक दूसरे के पिति आकसर भी महसूस करेंगे लेकिन त्यान रखें मर्यादिर आचर रखना ही आपके लिए सई सावित होगा साथ ही जाथ दोस्थों आपको अपने प्रयास को यह भी महसूस कराना हुगा की वास्तम में यह रिस्ता आपके लिए काफी मेहत्त रखता है आपका प्रियतमी, आपका सब कुछ है तो दोस्तों, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा दिन रहने वाला है आपको इस दिन का लाग पठाना चाहिए दोस्तो अब बात करते हैं आपकी हल्यद्ट की, आपका स्वास्त कैसा रहेगा आई की जानते हैं तो दोस्तो, आज घर में आपके गरे के चलते आपको घर से कोई परिस्थानी हो सकती है साथी आपको बताएं कहें आज आप जाद़ा भागद के काम ना करें वह आपके गिरने पस चोट लगने आदी की संभावन आए इसलिए आप जो भी काम करें तोड़ा ध्यान से और सोच समझ करकर करें और आप अपने स्वास्तों को और भी अधर्चा रखने के लिए आप अपने खान पान का ध्यार नखें और रोजाने यूगे बैयाम करते रहें नवस्काल दोस्तों रादे रादे दोस्तों अगर आपने हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथे साथ बेल एकन और पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नॉटिफिकेशन मिल सकेगे